हरियाणा में जहरीली शराब पीने से मौत का आंकड़ा लगातार बढ़ता ही जा रहा है। जहरीली शराब पीने से अब तक 11 लोगों की मौत हो चुकी है। यमुनानगर में 9 लोगों की मौत हुई है तो वहीं अंबाला में दो लोगों की मौत हुई। इस मामले में शराब का ठेका सील कर दिया गया है तो वहीं ठेकेदार समेत पाँच लोगों को गिरफ्तार किया गया है। श्री माता वैष्णो देवी कटरा रेलवे स्टेशन पर रेल कोच रेस्टोरेंट श्रद्धालुओं को समर्पित हो गया है। अब श्रद्धालु स्वादिष्ट भोजन का लुत्फ उठाएंगे। रेस्टोरेंट ऑन व्हील्स या railway food on wheels concept के तहत बनाया गया है। यह पूरी तरह से वातानुकूलित यह रेस्टोरेंट आधुनिक साज सज्जा से युक्त है। आधुनिक रेल कोच रेस्तरां में 16 टेबल व चौसठ कुर्सियां लगाई गई है। बॉलीवुड क्वीन कंगना रनौत की फिल्म तेजस को रिलीज हुए दो हफ्ते पूरे हो गए हैं, लेकिन इस फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में कोई बदलाव देखने को नहीं मिला। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपर फ्लॉप हो गई है। ऐसे में कंगना रनौत के नाम एक और फ्लॉप फिल्म का नाम जुड़ गया है। एक बार फिर भारत और अमेरिका दो प्लस दो डायलॉग आयोजित कर रहा है। इस मीटिंग में कई वैश्विक मुद्दों पर चर्चा की संभावना है। इस बैठक में शामिल होने के लिए अमेरिकी के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन और रक्षा सचिव लॉयड ऑस्टिन भारत पहुंच गए हैं। इसमें रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और अमेरिकी रक्षा सचिव लॉयड ऑस्टिन ने पहली बैठक की। भारतीय टीम के पूर्व कप्तान सौरव गांगुली ने ग्लेन मैक्सवेल की अफगानिस्तान के खिलाफ खेली मैच विनिंग पारी की तारीफ की, लेकिन वो इस बात पर सहमत नहीं हुए कि यह वनडे क्रिकेट की महानतम पारी है। गांगुली ने साफ तौर पर कहा कि वो पहले सचिन तेंदुलकर और विराट कोहली द्वारा कुछ शानदार पारियां देख चुके हैं। ऑस्ट्रेलिया ने अफगानिस्तान को मात देकर सेमीफाइनल में जगह पक्की की थी। और ऐसी डेली न्यूज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएं।